दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं आलू और कुंदरू की sukhi masaledar sabji, जिसे आप घर के सिंपल मसालों से बहुत आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं, रोटी पराठे दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कुंदरू मैंने ली है 250 ग्राम। इनको धुलने के बाद कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया है। अब कुंदरू के दोनों साइड्स को काटकर अलग कर दीजिए और इसके दो भाग कर लीजिए और उसके बाद इसके चार भाग। देखिए इस तरह से, इस तरह से ये जल्दी गल जाते हैं और इनके अंदर मसाले अच्छे से भर जाते हैं। तो सारे कुंदरू को मैंने काट लिया है। अब यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज का आलू लिया है। आलू को भी मैंने लंबा लंबा पतला पतला काट लिया है। शेप आप कोई सा भी रख सकते हैं। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम हो गया है तो इसमें हम डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने, आधा छोटा चम्मच जीरा और चार से पाँच लहसुन की कलियों को हमने बारीक काट कर ले ली है। ये डाल देंगे और इनको हल्का भून लेंगे। और अब हम इसमें ये कटे हुए आलू डालेंगे और इनको पहले हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट तक भूनेंगे, जिससे इनमें क्रंच बना रहे। और एक से दो मिनट बाद इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को मोटा-मोटा काटिएगा, क्योंकि ड्राई सब्जी है तो भूनते समय प्याज जलने लगते हैं और सब्जी का टेस्ट खराब हो जाता है। और देखिए इनको हमें देर तक पकाना नहीं है, क्योंकि कुंदरू के साथ हम इन सभी चीज़ों को पकाएंगे। तो हाई फ्लेम पर हल्का सा प्याज को भी भून लेंगे और जैसे ही प्याज ट्रांसलूसेंट हो जाए, इसका कच्चापन दूर हो जाए, तो हम इसमें कुंदरू डाल देंगे। और अब हम इनको हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। मैंने दो से तीन मिनट तक पका लिया है। अब हम इसमें नमक डाल देते हैं। मैंने एक छोटा चम्मच नमक लिया है। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक डाल सकते हैं। नमक को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम इसे कवर कर लेंगे और इनको सात से आठ मिनट तक पकाएंगे, या तब तक पकाएंगे जब तक कि आलू और कुंदरू सॉफ्ट ना हो जाएं। बीच में दो से तीन बार चला लीजिएगा, क्योंकि सूखी सब्जी बना रहे हैं ना, तो ये तली में लग जाएगी। अभी हमें सब्जी को पकाते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। आलू और कुंदरू लगभग सेवेंटी परसेंट तक कुक हो चुकी हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। कोई भी सूखी सब्जी बना रहे हो तो उसमें थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाल दीजिए तो सब्जी का टेस्ट बढ़ जाता है। इन सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करना है।
और मिलाने के बाद हमें इनको दो से तीन मिनट तक और कवर करके पका लेना है, जिससे मसाले भी पक जाएं और सब्जी में जो थोड़ी बहुत कसर रह गई है वो भी पूरी हो जाए। दो मिनट मैंने इनको पका लिया है। अब हम इनको थोड़ी देर भून लेंगे, जिससे सब्जी में बढ़िया सा क्रंच आ जाए। तो सब्जी को कढ़ाई में फैला लीजिए और थोड़ी-थोड़ी देर पर चला लीजिए। इस तरह से सब्जी बहुत अच्छे से फ्राई हो जाती है और सब्जी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो देखिए, दो मिनट तक मैंने इनको फ्राई कर लिया है। कुंदरू भी अच्छे से गल गई है और आलू भी अच्छे से पक गया है। तो अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। आप ये सब्जी दाल चावल के साथ सर्व करिए, रोटी पराठे के साथ या लंच में दीजिए। ये सब्जी बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स, आलू कुंदरू की ये सब्जी एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।